Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में मैं आपको प्रॉमिस किया था कि Bajaj Finance पे अगर सपोर्ट 6029 से भी ले रहा है तो मैं वीडियो अपलोड करूंगा, या ब्रेक कर रहा है तो मैं वीडियो अपलोड करूंगा। अगर स्टॉक फाइव, 5700 तक भी जा रहा है तो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा, मैं प्रॉमिस किया था दोस्तों। अभी स्टॉक क्या कर रहा है पता है? स्टॉक इम्प्रॉपर रैली में स्टॉक यहाँ पे बायर कैच करने की कंप्लीट कोशिश कर रहा है। जैसा मैं आपको पिछली बार यहाँ पे एग्जिट करवा दिया था और 200 EMA का सपोर्ट नहीं ले रहा था, तो मैं ये भी बताया था दोस्तों हमारी एग्जिट हो गई है, पर जो भी स्टॉक के अंदर एंट्री लिए इन प्राइसेस पे बैठे हुए हैं दोस्तों, आपको एवरेज मेंटेन करना भी है, तो आपको हमारे फ्रेश बाइंग के बाद आपको एवरेज मेंटेन करना होगा अपने प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल पे जो 5400 है। और मैं आज भी बोल रहा हूँ, इस प्राइसेस पे भी जो भी खरीदे हैं या इस करंट मार्केट प्राइस पे भी जो भी खरीदे हैं दोस्तों, आपको अगर एवरेज मेंटेन करना है Bajaj Finance में तो एवरेज यहाँ का लेके चलो 5421। एंड अभी स्टॉक को वॉच लिस्ट लगा लो, क्योंकि स्टॉक के अंदर मैं फ्रेश बाइंग देने वाला हूँ। जैसे ही पोजीशन मिला आपको स्टॉक के अंदर काम करना है। आगे एनालिसिस में जाने से पहले दोस्तों, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं या मेरे live market learning sessions join करना चाहते हैं, या आपके पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक्स पॉजिटिव भी है या कुछ स्टॉक्स नेगेटिव भी है, समझ में नहीं आ रहा है पोजीशन कहाँ पे स्क्वायर ऑफ करना है या एंट्री लेना है, एवरेज मेंटेन करना है, तो आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। अभी स्टॉक क्या हुआ है, स्टॉक अपना प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल जहां मैं बताया था वो लेवल ब्रेक करके नीचे जा रहा है। तो अभी स्टॉक के अंदर पोजीशन बन रही है, तो स्टॉक के अंदर पोजीशन बन रही है तो हम लोगों को पोजीशन लेना भी है। तो दोस्तों स्टॉक के अंदर बाई लगा लो, बाई हमारा होगा 5900। स्टॉक के अंदर टारगेट, टारगेट हम लोग देखेंगे स्टॉक के अंदर टारगेट क्या निकल के आएंगे। अगर स्टॉक यहाँ कहीं पे भी ग्रीन कैंडल बना रहा है तो पहला टारगेट बनेगा, पर उससे पहले का जो टारगेट क्या है 6170, 6170 का टारगेट बन रहा है जो हमारा पहला टारगेट है। दूसरा टारगेट समझ के चलो, उससे पहले कुछ ग्रीन कैंडल बनाएगा तो हमें पहला टारगेट भी मिलेगा। एंड हमारा एवरेज, हमारा एवरेज होगा दोस्तों स्टॉक के अंदर 5421। ये लेवल है अभी Bajaj Finance में काम करने के लिए। Short term time frame period में स्टॉक अभी प्रॉपर सेलिंग हो रहा है, प्रॉपर सेलिंग के बाद बॉटम फिशिंग होगा, उसके बाद रैली देखने को मिलेगी। तो ये वाला पोजीशन Bajaj Finance में बन रहा है, तो आपको इस पोजीशन पे ही काम करना है दोस्तों। ये मेरा अपडेट था Bajaj Finance पे। अगर आपको स्टॉक के ऊपर एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.